नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दूसरी लहर अभी खत्म नहीं, स्वास्थ्य मंत्रालय। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को कहा है कि देश में कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई है। साथ ही कहा है कि आठ राज्यों में प्रजनन संख्या अधिक है, इसलिए इन राज्यों में नियंत्रण की विशेष जरूरत है। देश में कोरोना की स्थिति पर संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि जब भी आर संख्या एक से ऊपर होती है तो इसका मतलब है कि मामले बढ़ रहे हैं, इसे नियंत्रण करने की ज़रूरत है। बता दें, न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि आठ राज्यों में हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, तमिलनाडु, मिजोरम, कर्नाटक, पांडुचेरी और केरल शामिल हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में अगले कुछ दिनों तक मौसम सामान्य रहने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। राज्य के उत्तरी, मध्य तथा दक्षिणी पूर्वी हिस्सों में ज़्यादा असर पड़ सकता है। बता दें, झारखंड में मानसून की स्थिति अब तक बहुत अच्छी रही है। जून और जुलाई दो महीना में राजधानी रांची में 908 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। स्वतंत्रता दिवस पर राजकीय समारोह में शामिल हो सकेंगे केवल एक हज़ार लोग। झारखंड सरकार ने स्वतंत्रता दिवस को यादगार बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए विशेष तैयारी की जा रही है। इस बार रांची के मोराबादी मैदान में आयोजित राजकीय समारोह में अधिकतम एक हज़ार लोग ही जुट सकेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आगमन से पहले सभी वीआईपी और आमजनों को अपना स्थान ग्रहण कर लेना होगा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं तक की कक्षा छः अगस्त से। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सोमवार को बाईस हज़ार छियासी सरकारी हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों में कक्षाओं का संचालन छः अगस्त से शुरू करने का निर्देश दिया है। कक्षाएं सुबह आठ बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक चलेंगी। बता दें, सभी सरकारी, आवासीय, गैर सरकारी सहायता प्राप्त और जैक से मान्यता प्राप्त स्कूलों को शत प्रतिशत क्षमता के साथ कक्षाएं संचालित होगी। झारखंड में बच्चों के इलाज के लिए अमेरिका का मॉडल होगा लागू। कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए रांची के सदर अस्पताल में मंगलवार को पीडियाट्रिक आईसीयू और एचडीयू वार्ड मरीजों के लिए खोल दिया गया है। इसमें छोटे बच्चों का इलाज हो सकेगा। बता दें, वार्ड में 28 बेड का पीडियाट्रिक आईसीयू और 24 बेड एचडीयू के हैं। वार्ड का उद्घाटन करते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया कि अमेरिका में जिस प्रकार कोरोना संक्रमण के दौरान चिकित्सकों के आपसी तालमेल से काम लिया गया, वैसा ही मॉडल यहां लागू कर बच्चों का इलाज किया जाएगा।
झारखंड में 2500 माध्यमिक शिक्षकों की होगी नियुक्ति। झारखंड के माध्यमिक विद्यालयों में लगभग अढ़ाई हजार स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति हो सकती है। सर्वोच्च न्यायालय का आदेश आने के बाद इन पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी करने को लेकर एक बार फिर तैयारी शुरू कर दी गई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को लेकर कार्मिक विभाग से नियुक्ति से संबंधित राय मांगी है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने भी लंबे समय बाद एक हजार फिर प्राथमिक शिक्षकों के आरक्षित पदों में से रिक्त रह गए पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने के लिए उन अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी है। शिक्षा सचिव का आदेश, गाइडलाइन का पालन करते हुए खुले सभी स्कूल। झारखंड स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने 6 अगस्त से सभी स्कूलों को विभाग द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार खोलने के निर्देश दिए हैं। मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई समीक्षा बैठक में उन्होंने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों से स्पष्ट रूप से कहा है कि गाइडलाइन के अनुपालन में किसी प्रकार की कोताही होने पर संबंधित स्कूलों के शिक्षक के अलावा पदाधिकारी भी जिम्मेदार माने जाएंगे। बता दें, शिक्षा सचिव ने वर्ष 2019-20 की अपेक्षा वर्ष 2020-21 में नामांकन कम होने पर सवाल उठाते हुए उन जिलों को कारण बताने को कहा जहां नामांकन में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई है। ओलंपिक में भाग ले रहे झारखंड के खिलाड़ियों के परिजनों को मुख्यमंत्री ने किया सम्मानित। जापान के टोक्यो में चल रहे ओलंपिक खेलों में झारखंड की बेटियां अपना परचम लहरा रही है। बता दें, तीरंदाज दीपिका कुमार और हॉकी खिलाड़ी निकी प्रधान तथा सलीमा टेटे ओलंपिक में हिस्सा ले रही है। इस क्रम में राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनके परिवार को सम्मानित किया है। मुख्यमंत्री ने निक्की प्रधान और सलीमा टेटे के परिजनों को घोषणा के अनुसार पाँच पाँच लाख रुपए सहायता राशि दी है। बता दें, रांची में आयोजित कार्यक्रम में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हफीजुल हसन और पूजा सिंघल मौजूद रहे। झारखंड के स्कूलों में एक लाख पचहत्तर हजार कम हुआ नामांकन। यू डैश प्लस के लिए जिलों द्वारा पोर्टल पर अपलोड किए गए आंकड़ों को सही माने तो वर्ष 2019-20 की अपेक्षा 2020-21 में राज्य के स्कूलों में एक लाख पचहत्तर हजार कम नामांकन हुआ है। इस तरह कोरोना का असर बच्चों के नामांकन पर पड़ा। हालांकि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को यह आंकड़ा एक बार फिर सत्यापित करने को कहा है। आंकड़े पूरी तरह सत्यापित करने के बाद ही इसे फ्रीज करने को कहा गया है। झारखंड में तेईस नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, पूर्वी सिंहभूम से चार, हजारीबाग से एक, बोकारो से एक, धनबाद से दो, रामगढ़ से दो, पश्चिमी सिंहभूम से तीन, गिरिडीह से एक, खूंटी से दो, लोहरदगा से एक, चतरा से एक, साहिबगंज से दो मिले हैं। झारखंड में अट्ठाईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ चौंतीस है। भारत में बयालीस हज़ार पाँच सौ दस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चार हज़ार दो सौ अड़तालीस है।
देवघर जिला को ग्रीन टूरिज्म क्षेत्र के तौर पर विकसित किया जाएगा। उपायुक्त देवघर जिला को ग्रीन टूरिज्म क्षेत्र के तौर पर विकसित किया जाएगा। इसके लिए स्थानीय लोगों को कचरा निस्तारण पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। स्थानीय लोगों को कचरा निस्तार के लिए खुद से जागरूक होना होगा। उपरोक्त बातें देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने मंगलवार के दिन नगर निगम के दो वार्डों में इस अभियान की शुरुआत होने के अवसर पर कही। रिम्स में गरीबों को पाँच लाख तक की फ्री इलाज। रिम्स में गरीब मरीजों के इलाज के लिए पाँच लाख रुपए तक के फंड उपलब्ध कराए जाएंगे। इस योजना के तहत वैसे मरीजों को लाभ मिलेगा जिनके पास किसी सुविधा योजना का कार्ड नहीं है। वैसे मरीज जिनके पास न तो आयुष्मान कार्ड है और न ही कोई लाल या पीला राशन कार्ड है और आर्थिक तौर पर गरीब हैं, ऐसे मरीजों को रिम्स की ओर से इलाज के लिए ज़रूरत की राशि उपलब्ध कराई जाएगी ताकि इलाज में कोई बाधा न पहुंचे। रांची विधानसभा क्षेत्र में खुले नशा मुक्ति केंद्र सांसद संजय। रांची सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय सामाजिक एवं अधिकारिक मंत्री वीरेंद्र कुमार से मुलाकात की। इस दौरान जहां रांची लोकसभा क्षेत्र में नशा मुक्ति केंद्र का खोलने की दिशा में निर्देश देने व पहल करने का आग्रह किया, वहीं दिव्यांगजनों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराने के लिए रांची में मंत्रालय का ऑफिस खोलने की अपील की। इस मौके पर रांची सांसद संजय सेठ ने कहा कि रांची लोकसभा क्षेत्र में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के द्वारा पिछले वर्ष सैकड़ों दिव्यांगजनों के बीच सत्तर लाख रुपए की लागत से बैटरी चालित ट्राईसाइकिल, रिक्शा, टैबलेट सहित कई अन्य सहायक उपकरणों का वितरण हुआ है। इससे दिव्यांगजनों के जीवन में बड़ा बदलाव आया है। झारखंड हाईकोर्ट ने धनबाद के डीजे उत्तम आनंद की मौत मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि राज्य सरकार ने मामले की सीबीआई जांच की अनुशंसा कर दी है, इसलिए सीबीआई हैंडओवर लेते हुए तुरंत जांच शुरू करे। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में मामले की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई। सुनवाई के दौरान डीजीपी एवं धनबाद के एसएसपी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उपस्थित थे। गर्भवती व बच्चों की स्वास्थ्य हो बेहतर, झारखंड में जश्न परियोजना शुरू। झारखंड में स्वास्थ्य एवं पोषण की स्थिति में सुधार लाने के लिए ग्रामीण विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने जश्न परियोजना का ऑनलाइन शुभारंभ किया। इस मौके पर सचिव डॉक्टर रंजन ने जश्न कार्यक्रम को वक्त की जरूरत करार दिया। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण के बाद के चुनौतीपूर्ण माहौल में सभी को सुरक्षित रखना सरकार की प्राथमिकता है। ऐसे कठिन समय में जश्न कार्यक्रम गर्भवती महिलाओं एवं बच्चों के पोषण एवं स्वास्थ्य मानकों में सुधार के लिए अभिनव प्रयास साबित होंगे।
रांची में बारिश में डूबे इकतीस सौ पौधे। झारखंड के वन विभाग की लापरवाही से रांची के अनगढ़ा में इकतीस सौ पौधे बारिश में डूब गए हैं। बता दें, ग्रामीणों के विरोध के बाद भी अधिकारियों ने अनसुना कर बहत्तरवें वन महोत्सव का सीएम हेमंत से शुभारंभ कराकर पौधारोपण करवाया था। रांची जिले के अनगढ़ा प्रखंड में पिछले दिनों हुई भारी बारिश से गेतलसूद डैम का जलस्तर बढ़ने से गांधी ग्राम में वन विभाग के द्वारा लगाए गए इकतीस सौ पौधे डूब गए हैं। जैक बोर्ड रिजल्ट इंटर में गड़बड़ी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा 30 जुलाई को जारी इंटर के तीनों संकाय के रिजल्ट में कई गड़बड़ियां सामने आई है। कई विद्यार्थियों के रिजल्ट में नॉन प्रैक्टिकल विषयों के 20 अंक के आंतरिक मूल्यांकन में उनचास नंबर दिए गए हैं। ऐसे विषयों के लिए भी अंक दिए गए हैं जिनकी पढ़ाई ही नहीं होती है। झारखंड मुक्ति मोर्चा की धनबाद और पश्चिमी सिंहभूम कमेटी भंग। झारखंड से बड़े राजनीतिक घटनाक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पार्टी में बड़ा फेरबदल किया गया है। बता दें, झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन ने पार्टी में बड़ा फेरबदल किया गया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा की धनबाद महानगर और पश्चिमी सिंहभूम जिला कमेटी को भंग कर दिया गया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा की धनबाद महानगर समिति के संचालन के लिए संयोजक मंडली का गठन किया गया है।